नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे किचन में स्वागत है। आज मैं जो रेसिपी आपके लिए लेकर आई हूँ वह है मसाला टिंडे। तो दोस्तों बनाते हैं आज की ये रेसिपी और देखते हैं कि इसके लिए हमको क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए। यह बॉईल किए हुए टिंडे हैं जिन्हें मैंने कुकर में दो सीटी लगवा दी थी। एक कटा हुआ प्याज, तीन टमाटर की प्यूरी, नमक, लाल मिर्च, जीरा, हल्दी, जीरा पाउडर, धनिया, कश्मीरी लाल मिर्च, गरम मसाला, अमचूर और यह पेस्ट मसाला मैंने तैयार किया है सूखी एक लाल मिर्च, हरी मिर्च, अदरक और लहसुन को ग्राइंड कर लिया। हींग एक फ्राई पैन में दो बड़े चम्मच तेल के लिए हैं। जीरा डाला है। जीरा डालने के बाद चुटकी भर हींग डाली है। एक कटा हुआ प्याज, जिसे हल्का ब्राउन होने तक पकाएँगे। जब तक ये ब्राउन होते हैं, तब तक हम मसाला तैयार करते हैं। एक बाउल में डेढ़ चम्मच नमक, एक चम्मच जीरा पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच अमचूर, एक चम्मच लाल मिर्च, दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। अब इसके अंदर थोड़ा पानी ऐड कर देंगे और चम्मच की सहायता से सभी मसालों को मिक्स कर देंगे। अब ये मसाले हो चुके हैं। इधर प्याज भी ब्राउन हो गए हैं। अब इसके अंदर तैयार किया हुआ पेस्ट डाल देंगे, जो कि सूखी लाल मिर्च, हरी मिर्च, अदरक और लहसुन का पेस्ट है। वह इसमें डाल दिया है। इसे थोड़ा भूनेंगे, एक मिनट के लिए इसे भूनेंगे। अब ये भुन चुका है। अब इसके अंदर बॉईल किए हुए टिंडे डाल देंगे। इन टिंडों को हमने ज़्यादा नहीं पकाया है, सिर्फ दो या तीन सीटी इसमें लगवाई है, जिससे कि ये थोड़े पक जाएं और सब्ज़ी बनने में ज़्यादा समय नहीं लगे। अब इसके अंदर जो मसाले हमने पानी में एक बाउल में घोले थे, वह सभी इसके अंदर डाल दिए हैं।
अब इन्हें पकाने के लिए ढककर मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट बाद मसाले पक चुके हैं और टिंडे भी अच्छे से पक गए हैं। देखिए, चारों ओर तेल आ चुका है। अब इसके अंदर जो टमाटर की प्यूरी तैयार की थी, वह ऐड कर दी। टमाटर की प्यूरी पहले नहीं डाली, जिससे कि थोड़े बहुत अगर टिंडे कच्चे भी थे तो वह पक जाए। इसलिए हमने आखिर में टमाटर की प्यूरी डाली है और इसे 10 मिनट के लिए छोड़ा है। 10 मिनट बाद हमारी टिंडे की मसालेदार सब्ज़ी बनकर तैयार है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो आप मेरे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें और आने वाली वीडियोस को देखने के लिए बेल आइकन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें।